दो दिनों के उतार चढ़ाव के बाद बाजार में आज शानदार रिकवरी देखने को मिली और बाजार अच्छी खासी बढ़त के साथ क्लोज हुए। सेंसेक्स करीब एक परसेंट, Nifty करीब सवा परसेंट और Nifty बैंक भी करीब करीब तीन, तीन चौथाई परसेंट चढ़कर बंद हुआ। अगर आप ब्रॉडर मार्केट्स को देखेंगे तो वहां तेजी ज्यादा है। Nifty मिड कैप में आप देखिए ढाई परसेंट की तेजी देखने को मिली, काफी अच्छी खासी तेरह सौ अट्ठावन अंक चढ़े। स्मॉल कैप में आप देखेंगे तो करीब पौने तीन परसेंट की तेजी आपको देखने को मिलेगी, पांच सौ ग्यारह अंकों की तेजी यहां देखने को मिली। ये तेजी आखिर क्यों आई, इसको समझने के लिए सबसे पहले यूएस मार्केट की तरफ चलते हैं कि यूएस मार्केट में क्या हुआ है। सो आप देखेंगे अगर तो डाउ जोन्स कल तीन चौथाई परसेंट क्लोज हुआ बंद बढ़कर, नैस्डैक में भी करीब एक परसेंट की तेजी वहां देखने को मिली और आज सुबह से ही डाउ फ्यूचर्स लगातार तेज है, अभी भी तीन चौथाई परसेंट चढ़ा हुआ है, तीन सौ अंकों से ज्यादा तेजी डाउ फ्यूचर्स में है। सिर्फ यूएस के मार्केट ही नहीं, अगर आप यूरोप के मार्केट को भी देखेंगे तो यूरोप के मार्केट में भी ये तेजी बरकरार है, करीब डेढ़ परसेंट की तेजी कैक में, डैक में सवा परसेंट की तेजी, फिट से भी चढ़ा हुआ है, काफी अच्छा खासा तेजी यहां पे भी देखने को मिल रही है। और यूरोपियन मार्केट के साथ साथ एशियन मार्केट भी कदम ताल करते हुए नजर आए। अगर आप देखेंगे निकेई को, जो पिछले दो दिन काफी उतार चढ़ाव इसने दिखाया था, सोमवार को काफी गिरा, फिर कल अच्छी खासी तेजी आई, दस परसेंट से ज्यादा चढ़कर बंद हुआ था, आज एक परसेंट से ज्यादा तेज है। हैंगसेंग के मार्केट में भी करीब करीब सवा परसेंट की तेजी है। सो ओवरऑल ये था कि एशियन मार्केट्स, यूरोपियन मार्केट्स और ग्लोबल में यूएस मार्केट, इन तीनों मार्केट्स ने मिलकर मार्केट को पुश किया और इंडियन मार्केट्स में इसके अकॉर्डिंग ही तेजी अच्छी खासी देखने को मिली। अब इसके बाद देखते हैं कि कौन से सेक्टर्स चढ़े। तो सेक्टर्स एक बार आपके स्क्रीन पर लाते हैं। अब देखिए सरकारी शेयर जो काफी गिरे थे पिछले दो तीन ट्रेडिंग सेशन में, काफी इनकी पिटाई हुई थी, वो आज चढ़े हैं, करीब चार परसेंट के आसपास इसका इंडेक्स चढ़ा है। मेटल अच्छा खासा चमका है। इसके अलावा फार्मा शेयर आप देखिए दो परसेंट से ज्यादा चढ़ा हुआ है और इसके अलावा रियल्टी में भी अच्छी खासी तेजी देखने को मिली है। एक बार हीट मैप आपकी स्क्रीन पर लाते हैं जिससे अंदाजा हो कि कौन से शेयर चढ़े हैं और कहां गिरावट देखने को मिली है। नीचे से शुरुआत करते हैं। अगर आप नीचे देखेंगे तो आपको कंजम्पशन के शेयर दिख रहे होंगे, एशियन पेंट्स दिख रहा है, एचयूएल दिख रहा है, ब्रिटानिया दिख रहा है यहाँ पे आपको। तो ये ये बता रहा है कि जो कंजम्पशन के शेयर जो इस गिरावट के दौरान चले थे, अब उनमें थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है और बाकी शेयर जो पिटे थे थोड़ा इस गिरावट के दौरान, उन सारे शेयरों में अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिली है। चाहे आप ऑटो के शेयर देखें, चाहे आप आईटी के शेयर देखें या फिर बैंकिंग के शेयर देखें, हर तरफ तेजी देखने को मिली है। सो ओवरऑल आज का मार्केट ये है कि दो दिन के उतार चढ़ाव के बाद आज अच्छी मजबूती, अच्छी रिकवरी देखने को मिली और सारे शेयर लगभग जो है वो Nifty के पचास शेयरों में अगर आप देखें तो कुल सात आठ शेयर, आठ शेयर ही ऐसे हैं जो लाल निशान में बंद हुए, बाकी बयालीस शेयर आज हरे निशान में बंद हुए।